नमस्कार दोस्तों मेरा नाम हिमाशू और आप सब को स्वागते मेरी यूटूब चैनल डिजिल डोस में दोस्तों एरटेब और वोड़ाफोन आइडियो ने 1 दिसम्बर से और जियो ने 6 दिसम्बर से अपने टैरिफ प्लांस महेंगे कर दिये हैं एक दिसम्बर से एरटेब और वोड़ाफोन आइडिया ने जियो की तरह 6 पैसे प्रती मिनिट आईउसी भी लगाया था मतलब अगर आप किसी अन्य नेटवर्क पर कॉल करते हैं एक तैय लिमिट के बाद तो आपको 6 पैसे प्रती मिनिट खर्चने होगे लेकिन 6 दिसम्बर से जब से जियो के नई प्लांस एप्लिकेबल हो गए हैं उसी दिन एरटेब और वोड़ाफोन आइडिया ने दुबारा 6 पैसे प्रती मिनिट आईउसी हटा दिया तो फ्रेंड्स पूरी जान करीगें के लिए इस वीडियो को एंग तक धिकते रहे हैं वीडियो शुरू करने से पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजे अपने फ्रेंड्सıldर फेमिली के साथ शेयर भी किजे और मेरे चैनल पर न नई है तो मेरे चैनल को सबस्क्राइब कर क्योंकि मैं ऐसे ही डिजिनल डोस वीडियो की फॉम में लाता रहता हूं तो आई ये वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों सबसे पहले समझ लेते हैं कि आखेर ऐसा क्या हुआ कि एर्टेल और वोड़ाफोन आइडिया को आयूसी हटाना पड़ गया तो जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियो में सभी की प्लान्स कंपेर करके बताए थे कि जियो हर प्लान में पचास सौ रुपे एर्टेल और वोड़ाफोन आइडिया से सस्ता है तो 6 दिसंबर से जियो की नए प्लान एप्लिकेबल हो गई थे तो जब सभी प्लान्स में जियो बैतरदा तो लोग रातो रात एर्टेल और वोड़ाफोन आइडिया से जियो में पोर्ट करा ले थे इसी वज़ा से 6 दिसंबर को एर्टेल ने अपने ऑफिशल ट्विटर हंडल पर ट्वीट किया जिसमें उन्होंने पताया है कि उन्होंने 6 पैसे प्रतिमिनट आयूसी हटा दिया है और उसी के 2-3 गांटे बाद वोड़ाफोन आइडिया ने अपने प्रतिमिनट आयूसी हटा दिया है तो अभी हम ये कह सकते हैं कि अटल और वोड़ाफोन आइडिया में 6 पैसे प्रतिमिनट आयूसी हट गया है और अब unlimited free calling का मतलब यही है कि आप unlimited किसी भी अन्य network पर call कर सकते हैं तो 6 पैसे प्रती मिनिट IUC हटने के बाद अगर अब हम plans में अज़र डालें तो 28 days के unlimited call और 1.5 G by day data वाले plan में AirTel 248 रुपीज का है, Vodafone 249 रुपीज का है Idea 249 रुपीज का है इन Qo में तो आपको unlimited calling मिलती है लेकिन Jio यह plan 199 रुपीज का देता है लेकिन आपको 1000 मिनिट FUP मिलते हैं अगर आप इसके बाद किसी अन्य network पर मतलब Jio से किसी और network पर call करते हैं तो आपको 6 पैसे प्रती मिनिट देनी होगे वहीं अगर आप 84 days की बात करें 84 days की 1.5 GB per day data वाले plan में आपको Airtel 598 रुपीज का मिलता है Vodafone 599 रुपीज का मिलता है आइडिया भी 599 रुपीज का मिलता है इसमें भी आपको unlimited calling मिलती है लेकिन Jio में यह plan 555 रुपीज का है लेकिन इसमें आपको 3000 मिनिट FUP मिलते हैं जिसके बाद आपको 6 पैसे प्रती मिनिट खर्चने होंगे तो अगर अब हम plan compare करके देखें तो Jio के plan Airtel और Vodafone आइडिया से 500 रुपीज सस्ते तो हैं लेकिन Airtel और Vodafone आइडिया हमें free unlimited calling दे रहे हैं लेकिन Jio में एक 10 limit के बाद आपको 6 पैसे प्रती मिनिट अन्य नेटबक पर कॉल करने के लिए खर्चने होंगे तो friends अब तो CVC बात है अगर हमारा data consumption जादा है तो हमारे लिए Jio best है और अगर हम voice calling जादा करते हैं तो हमारे लिए Airtel और Vodafone आइडिया और friends अभी कुछ पता नहीं है कि आने वाले टाइम में Jio B6 पैसे प्रती मिनिट IUC हटा दे या फिर Airtel और Vodafone आइडिया अनलिमिटेड कॉलिक पे कुछ terms and conditions एपलाई कर दे तो friends मैं तो यही कहुँगा कि आप जिस भी SIM को लेकर बैटे हैं उसी company की SIM use करें अगर आपके अच्छे network आते हैं तो अभी port कराने की ना सोचें क्योंकि इनकी plans बार-बार change हो रहे हैं एक पर इनकी plans में stability आ जाए फिर आपको जो भी अच्छा लगे आप उस company में port कर सकते हैं तो friends मुझे उमीद है कि आपको इस वीडियो अच्छी लगी होगी अगर इस वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को like कर दीजेगा अपने friends और family की साथ share भी कीजेगा और मेरे चैनल पर ना है तो मेरे चैनल को subscribe कर दीजेगा कुकि मैं ऐसे ही डिजेटल डोस वीडियो की फॉर्म में लाता रहता हूँ अभी के लिए मैं चलता हूँ Thank you